Friend welcome to back our YouTube channel. मैं फिर से तुम लोगों के लिए एक नया एंड ज़बरदस्त जॉब का रिक्वायरमेंट लेके आ गई हूँ। थंबनेल देख के ऑब्वियसली समझ में आ चुके इंडियन ऑयल के तरफ से तुम्हारा 465 वैकेंसीज निकल के आ रहा है। यस, यहाँ पे 465 वैकेंसीज निकल के आ रहे हैं इंडियन ऑयल की तरफ से। बट मैं वीडियो स्टार्ट करने से पहले कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट बता देती हूँ, जैसा तुम्हारा टाइम वेस्ट नहीं होता है। पहला जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है, यहाँ पे तुम्हारा जितने सारे वैकेंसीज निकल के आ रहे हैं सारे चीज़ के लिए यहाँ पे ओनली फॉर जिन लोग फ्रेशर्स हैं यहाँ पे एलिजिबल है, बट एक्सपीरियंस होल्डर के लिए वैकेंसीज नहीं है। पहला पॉइंट है। सेकेंड पॉइंट है, यहाँ पे कोई भी एप्लीकेशन फ़ीस नहीं है, नो फीस करके मेंशन कर रहे हो। ओनली फॉर तुम्हारा रिटन एग्जाम होगा, रिटन एग्जाम के बेसिस से तुम्हारा सिलेक्शन होने वाले हैं। बट एक चीज़ पॉइंट है, यहाँ पे रिटन एग्जाम के टाइम में तुम्हारा यहाँ पे कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं है, नो नेगेटिव मार्किंग करके मेंशन कर रहे हो। ओके, कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं है, ओनली फॉर तुम्हारा रिटन एग्जाम होगा, नेगेटिव मार्किंग नहीं है। नेक्स्ट जो पॉइंट है, यहाँ पे वन ईयर्स तुम्हारा अप्रेंटिस ट्रेनिंग रहेगा, ठीक है, वन ईयर्स तुम्हारा ड्यूरेशन रहेगा, जैसे अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग में होता है। तो अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग सोच के ऐसा भी सोच सकते हो, मतलब वन ईयर्स रहेगा तो क्या करेंगे। मैं एक चीज़ बता देना चाहती हूँ, देखो फ्रेशर्स है तो तुम्हारे पास एक्सपीरियंस नहीं है, तो तुम्हारे पास एक्सपीरियंस नहीं है तो तुम्हारे अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग हो जाने के बाद तुम्हारा एक्सपीरियंस हो जाता है। दैट्स मीन तुम्हारा as a apprenticeship training as a experience consider होता है। Now your choice. Okay, next जो पॉइंट है, यहाँ पे बहुत सारे ब्रांच एलिजिबल है, जैसा तुम्हारा स्क्रीन में देख सकते हो, mechanical, automobile, electrical, electrical and electronics engineering, then तुम्हारा इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशंस इंजीनियरिंग, ऐसा करके बहुत सारे ब्रांच यहाँ पे एलिजिबल है, जैसा यहाँ पे स्क्रीन में देख सकते हो। और एक चीज़ बात है, यहाँ पे ओनली फॉर जिन लोग डिप्लोमा कंप्लीट किए हो यहाँ पे एलिजिबल है, बाकी तुम्हारा डिग्री होल्डर के लिए यहाँ पे अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग नहीं है। ओनली फॉर डिप्लोमा जिन लोग कंप्लीट किए हो यहाँ पे दिस अप्रेंटिस ट्रेनिंग में तुम पार्टिसिपेंट कर सकते हो, इसमें दिक्कत वाली बात नहीं है। ओके, सो एट ऐसा क्राइटेरिया में फिट हो तो दिस VIDEO 4U, तो थोड़ा सा डिटेल्स में इन दिस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। चलो लेट्स स्टार्ट।
करने से पहले एक चीज़ मैं बता देना चाहता हूँ, this is my YouTube channel Job go for you. जिन लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो, यहाँ पे जो रेड कलर का दिखाई देगा यहाँ पे जाके क्लिक कर देना। इसमें क्या होगा, तुम्हारा सब्सक्राइब हो जाएगा। आफ्टर दैट यहाँ पे जो बेल आइकॉन है यहाँ पे जाके क्लिक करके उसके बाद तुम्हारा जो ऑल है यहाँ पे जाके क्लिक कर देना। इसमें क्या होगा, तुम्हारे सारे नोटिफिकेशन तुमको दिखाई देगा, जितने सारे मैं वीडियो अपलोडेड करेंगे सारे नोटिफिकेशन तुमको दिखाई देगा। ओके,
पे देख सकते हो जो रिक्वायरमेंट आ रहा है तुम्हारा पाइपलाइन डिविजन्स के लिए है। यहाँ पे बहुत सारे वैकेंसीज निकल के आ रहा है, अलग अलग स्टेट वाइज यहाँ पे वैकेंसीज निकल के आ रहा है। यहाँ पे बहुत सारे ट्रेड भी यहाँ पे एलिजिबल है। और यहाँ पे तुम्हारा general, S C, S T, O B C, E W S के लिए अलग अलग यहाँ पे कैटेगरी वाइज यहाँ पे वैकेंसीज निकल के आ रहे हैं। टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज देखेंगे तब तुम्हारा 465 वैकेंसीज निकल के आ रहे हैं। ओके।
देन तुम्हारा क्वालिफिकेशंस के बारे में देखेंगे, for the technicians apprentice mechanical के लिए देखेंगे तब तुम्हारा जिन लोग थ्री इयर्स डिप्लोमा कंप्लीट किए हो यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। और टू इयर्स जिन लोग कंप्लीट किए हो, मतलब आफ्टर आईटीआई कंप्लीट करने के बाद टू इयर्स जिन लोग कंप्लीट किए हो यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। मैकेनिकल और ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग ब्रांच होना चाहिए। नेक्स्ट जो है तुम्हारा टेक्नीशियंस अप्रेंटिस इलेक्ट्रिकल के लिए देखेंगे तब तुम्हारा जिन लोग डिप्लोमा कंप्लीट किए हो यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो और जिन लोग आईटीआई करने के बाद डिप्लोमा कंप्लीट किए हो यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। यहाँ पे ब्रांच जो होना चाहिए तुम्हारा इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग और electrical and electronics engineering. Next जो है तुम्हारा technicians apprentice telecommunications and instrumentations के लिए भी सेम क्राइटेरिया बोल रहे हैं, जैसा थ्री इयर्स तुम्हारा डिप्लोमा कंप्लीट करना चाहिए और जिन लोग आईटीआई कंप्लीट करने के बाद डिप्लोमा कंप्लीट किए हो यहाँ पे एलिजिबल है। बट ब्रांच जैसा यहाँ पे मेंशन किए इतने सारे ब्रांच यहाँ पे एलिजिबल है। एज के बारे में देखेंगे तब तुम्हारा मिनिमम एटीन मैक्सिमम तुम्हारा ट्वेंटी फोर ईयर्स यहाँ पे एज लिमिटेशंस है। ड्यूरेशंस ऑफ अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग जो है तुम्हारा वन ईयर्स। स्टाइपेंड भी तुमको यहाँ पे मिलेगा, जैसे अप्रेंटिस ट्रेनिंग बेसिस से जैसा डिप्लोमा होल्डर के लिए जैसा स्टाइपेंड मिलता है यहाँ पे भी ऐसा ही स्टाइपेंड मिलने वाले। ओके, एज रिलैक्सेशंस भी मिलेगा five years for S C S T candidate, three years for O B C candidate के लिए। ओके, सिलेक्शंस प्रोसीड्योर के बारे में देखेंगे तब तुम्हारा ओनली फॉर रिटन टेस्ट के मार्फत तुम्हारा सिलेक्शंस होने वाले हैं, जहाँ पे तुम्हारा हंड्रेड एम सी क्यू क्वेश्चंस रहेगा। तो तुम्हारा हंड्रेड क्वेश्चंस का जो मार्क्स रहेगा, टोटल मार्क्स जो रहेगा तुम्हारा हंड्रेड। ओके, यहाँ पे कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं रहने वाले हैं, यहाँ पे देख सकते हो नो नेगेटिव मार्किंग करके यहाँ पे मेंशन है। फॉर टेक्नीशियंस अप्रेंटिस के लिए देखेंगे तब तुम्हारा हंड्रेड ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस रहेगा, सेवेंटी फाइव क्वेश्चंस रहेगा तुम्हारा डिप्लोमा लेवल का क्वेश्चंस, ट्वेंटी फाइव क्वेश्चंस जो रहेगा तुम्हारा general aptitude and reasoning, general English, then तुम्हारा numerical aptitude and general knowledge etcetera. Okay, यहाँ पे ड्यूरेशंस ऑफ रिटन टेस्ट जो है तुम्हारा shall be one twenty minutes, that's mean तुम्हारा टू आवर्स। ओके, पेपर जो रहेगा, क्वेश्चन पेपर जो रहेगा तुम्हारा हिंदी एंड इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में रहने वाले हैं। रिटन टेस्ट क्वालिफाई करने के लिए फोर्टी परसेंट मार्क्स होना चाहिए, बट तुम्हारा S C S T candidate के लिए तुम्हारा फाइव परसेंट, देन तुम्हारा पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट के लिए जैसा यहाँ पे मेंशन किए फाइव परसेंट। ओके, यहाँ पे तुम्हारा बेसिकली ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म है, उसको फिल करना पड़ेगा। तो last date of submissions of online application जो है तुम्हारा thirty November two thousand twenty two. Okay, admit card में भी आ सकते हैं तुम्हारा यहाँ पे जैसा मेंशन किए eight twelve two thousand twenty two. Okay, then तुम्हारा रिटन टेस्ट में भी तुम्हारा eighteen twelve two thousand twenty two. Online application form fill करने के लिए डायरेक्ट लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, बस उसको क्लिक करना पड़ेगा। क्लिक करने के बाद यहाँ पे तुम एडवर्टाइजमेंट डाउनलोड करके पढ़ सकते हो।
और उसके बाद यहाँ पे click here to apply online करके जो मेंशन है, यहाँ पे जाके क्लिक करके तुमको ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म को फिल करना पड़ेगा। ओके, तो यहाँ पे देख सकते हो अप्रेंटिसशिप ओपनिंग करके मेंशन है, यहाँ पे बस तुमको क्लिक करना पड़ेगा। क्लिक करने के बाद यहाँ पे तुमको क्या करना पड़ेगा, तुम्हारा ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म को फिल करना पड़ेगा। पहले क्या करना पड़ेगा, रजिस्ट्रेशन कंप्लीट करना पड़ेगा। न्यू रजिस्ट्रेशन क्लिक here करके मेंशन किया, दैट्स मीन जो लोग पहले कभी रजिस्ट्रेशन नहीं किए उन लोगों के लिए पहले तुमको रजिस्ट्रेशन रजिस्टर नाउ में जाके क्लिक करना पड़ेगा। रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो जाने के बाद तुम्हारे पास एक रजिस्ट्रेशन नंबर एंड पासवर्ड मिलेगा, उसको बस टाइप करना पड़ेगा। टाइप करके तुमको साइन इन करके सारे डिटेल्स यहाँ पे फिल करना पड़ेगा। मैं सारे डिटेल्स कवर कर चुकी हूँ, तभी भी कुछ डाउट है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना, मैं हमेशा रिप्लाई करने के लिए कोशिश करूँगी। सो वीडियो पसंद लगा तो प्यारा सा लाइक करना, नया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना। जितने सारे लाइक मिलेगा उतना ज़्यादा मेरे को मोटिव मिलेगा और भी अच्छा अच्छा जॉब का रिक्वायरमेंट तब लेके आएंगे। So bye, take care, all the best.